हलो गाईज, वेलकम इन आवर यूट्यूब चेनल, सिविल इंजिनेरिग एंपायर, सो आज हम करने जा रहे हैं, सिव अनालिसिस फोर फाइन एग्रिगेट, जो हमारी फाइन एग्रिगेट होता है, जिसे हम सैंड बोलते हैं, या बालूरेट भी बोलते हैं, ठीके, उसके ल आप देख सकते हैं, जो जो एपरेटर्स यूज होते हैं, हमारी सिव इनलिसिस में, हमारी सिव होती है, ठीके, जिसको हम ब्रास सिव बोलते हैं, ये ब्रास मेट्रिल के बनी होती है, ओके, देन हम ब्रश यूज करते हैं, यह हमारा ब्रश होता है, ठीके, और एक ब्रश य use करते हैं इसमें wait करने के लिए okay so इसके आगे अब हम इसका procedure देखेंगे कैसे हम इसको पुरा करते है according to IS code जिसमें हम IS code follow करते है IS 2386 part 1 1963 उसके according हम उसको पुरा perform करेंगे आपके सामने so now procedure start करने से पहले सबसे पहले हम देखते हैं इसमें कौन-कौन से सिउस करेंगे हम ठीक है सबसे पहले जो हम इसमें सिउस लेंगे that is 10 mm then 4.75 mm 2.36 1.18 600 micron 300 micron and then last one is 150 micron and last one जो यूज करेंगे that is called pen और जो सबसे उपर हम यूज करते हैं वह हमारा lead ओके तो सबसे पहले practical start करने से पहले हमें बता करना पड़ता है sieve analysis के लिए कि हमें sample कितना लेना है okay तो इसके लिए हमें sieve करना पड़ता है सबसे पहले sieve analysis करना पड़ेगा उसमें आप sample ले सकते हैं 200 gram 300 gram जितना आपको suitable sieving के लिए okay तो हम इसमें लेंगे सबसे पहले 200 gram sample लेंगे देन उसका सीव अनालेसिस करके में फाइंड आउट करेंगे कि हमारी कौन सीव के उपर सबसे जादा रिटन आ रहा है फिर according to code जैसा कि आप एक टेबल में देख रहे हैं अकोर्डिंग कोट कि सीव के उपर हमारा सबसे रिटन आया है फिर हम उतना वेट लेके सीव अनालेसिस परफॉम करेंगे ओके देन हम फाइंड आउट करेंगे कि हमारे जो पार्टिकल का साइज या फिर जो हमारी सेंड है वो किस जोन की ओके नाव हम 200 ग्राम का वेट सकते हैं या यह देन वेट लेने के बाद फिर इस पैन के अंदर हम इसको फील करेंगे दिन फील करने के बाद फिर हम इसका सीव नालेसिस करेंगे जीकिशाना की अब देखिएंगे ओके है तो गाइज हमारा 200 ग्राम हो गया है ना वह इसमें करें इसके बाद हम इसका सिविंग करेंगे ओके तो गाइज अभी आपने देखा हमने इसका वेट किया था 200 ग्राम हमने वेट लिया है ठीक है यह फाइंड आउट करने के लिए कितना मट्रियल लेना है उसके लिए हम सबसे पहले एक टेस्ट करेंगे ठीक है तो यह हमने मट्रियल लिया है अब हम इसको इसमें फील करेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं अब हम इसमें मट्रियल डालेंगे मट्रियल डालने के बाद हम इस लीड को इसके उपर रखेंगे Then, अब हम इसको सेविंग मशीन में सैट करेंगे, ठीक है, जिसा कि आप देख सकते हैं Now, उपर से हम इसको fix करेंगे, ताकि यह move नहों पाए, ठीक है, जिसा कि आप देख सकते हैं यह अब हमारी हो गए fix, इसको स्टार्ट करने से पछले हमें इसको 2 मिनिट के लिए सिविंग करना है , कम से कम, 2 मनिट आपको सिविंग करना है, ठीक है? दो मिनिट सीविंग करके फिर हम इसको चेक करेंगे कि हमारा पार्टिकल और पास तो नहीं हो रहा है ठीक है तो उसके लिए उसके लिए कैसे करेंगे मैं अभी आपको बताता हूँ देन हम स्टार्ट करेंगे मशीन नाव हमारी सीविंग को टू मिनिट कम्पलिट हो चुके है देन हम इसको मशीन से लिकालेंगे अब इसको निकालने के बाद हम इसमें चेक करेंगे अब हमारा कोई मैटेरियल पास तो नहीं हो रहा है है अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हमारा मैटेरियल पास हो रहा है देन हम इसको फिर से दो मिनिट के लिए सीविंग करेंगे ओके सो अब हम देखेंगे इसको हम वेट करके देखेंगे इस पर के अगर कुछ रिटेन आया है तो उसका आपको वेट करना है ठीक है तो देखिए 10 mm से हमारा पूरा 100% पास हो गया है ठीक है देन 4.75 से भी 100% पास हो गया है देन आप देख सकते हैं 2.36 पे हम पैन का उसकरेंगे ताकि पार्टिकल कोई नीचे नीचा है अपका इस पे आप देख सकते हैं हमारा कुछ रिटेन आया है देशा है कि आप देख सकते हैं ठीक है अब हम इसको एक बार स्यू करके देखेंगे बाइंड कैसे करते ही में हमारा एक वीडियो था इसके पहले कोर्स अग्रिगेट और सीविन आलिसीस को उसमें भी हमने अच्छा से डिस्क्राइब करके बता अगर एक्रम और यह कोई पास नहीं हो रहा है ठीक है यह में इसका है तो घच करेंगे हैं होЕ Hybrid है हमारे कंपकलेट कुछ पीडियों हुआ है ठीक है तो टू मिनिट खिलेए हैं अब हम देख लाइए हमारा मेट टन पाशो नहीं हूआ है सो देख सकते हैं हमारा मट्रियल इसमें पास नहीं हुआ है तो नाव अब हम इसका वेट करेंगे जो भी हमारा आया है इसको हम पेन में ले लेंगे अगर कोई पार्टिकल आपका अगर एक्चुल आप टेस्ट कर रहे हैं तो आप इस चीज का ध्यान रखें कि जो हम इसमें ब्रश यूस करते हैं वो यूस इसलिए आता है कि अगर आपका कोई पार्टिकल रहे गया है तो आपको इससे क्लीन करना है ऐसा नहीं है कि आप हाथ से करना है आपको टच नहीं करना है हाथ ठीक है अकोर्डिंग टू कोड यह दिया है आपको यूस करना है ठीक है अभी तो कोई मट्रेल हमारे इसमें है नहीं ठीक है देन हम इसका वेट करेंगे जो हमारा मट्रेल रिटन हुआ है ठीक है अब जो भी आपका वेट आया है उसको आपको नोट डाउन करना है जो भी आपका वेट आया है उसको आपको आपनी डायरी में नोट डाउन करना है ठीक है एसा सिमिलरली जितने भी आपकी सीव से सबके उपर हमें एक बार सीविंग करके देखना कि पास तो नहीं हो रहा ह आपको उसका wait करना है then note down करना है ठीक है इसका एक observation sheet होता है ठीक है वो हम आपको last में आप देखेंगे उस पर हम बताएंगे आपको के कैसे उसको feel करना है ठीक है तो ऐसे सबका wait करना है ठीक है सो गाइज आभी आपने देखा हमने see analysis कैसे किया है सो हमारा जो सबसे यदा return आया है send वो आया है हमारी 2.36 mm की सीव पर ठीक है according to code आप एक table देख रहे हैं हमें जो weight लेना है अब हमारे actual sample के लिए वो हमें लेना है कम से कम 100 gram ठीक है इस table में आप देख सकते हमें कम से कम जो weight ल weight लिया है वो लिया है 110 gram 110 gram हमने weight लिया है देन उसके बाद आपको same procedure follow करना है ठीक है आपको वापिस लेना है आपको इसी format में see you का setup जमाना है material feel करना है उसको shake करना है same procedure है जो इसके पहले अभी आपने देखा ठीक है फिर जो भी आपका return आते जाए आपको उसको note down करना है ठीक है अभी हम आपको एक table बताएंगे result में कैसे करना है वो भी हम आपको बताएंगे तो उससे हमें find out हो जाएगा कि हमारा जो particle है वो किस size का है और हमारा particle कौन से zone का है ठीक है हमारे particle को जो हमारा send होता है उसको 4 zone में divide किया गया है zone 1, zone 2, zone 3 and zone 4 तो हम आपको results में वो भी शो करके बताएंगे कि हमारा जो particle था जो अभी हमने test किया है वो कौन से zone की हमारी send है ठीक है आपको इस pattern में पूरा complete करना है तो ऐसे आप analysis कर सकते है ठीक है नाव हम देखेंगे इसका result so guys जैसा कि आपने देखा था जब हम experiment perform कर रहे थे तो उस time हमारा यह return आया था ठीक है तो हमने यहां पर note down कर लिया था weight of sample return ठीक है तो जो हमने सबसे जो हमारा sample का weight था वह हमारा था 110 gram हमने sample लिया था then उसके saving कर रहा था उसके बाद जो return आया था हमने note down कर लिया था यहां तक देन इसके बाद जो यह format आप देख रहे है percentage of weight return cumulative of weight return percentage में and percent of weight passing यह हमें find out करना है ठीक है और हम यह भी बताएंगे इसमें कि हमारी जो send हो कौन से zone में है ठीक है तो उसके लिए आप देख सकते है यह हमने table पूरा complete कर चुके है हम हम आपको direct बता रहे है ठीक है इसका ऐसा करके हमें पूरा यह चीज निकलती है यह चीज यह से निकलेगी और इस जो हमारा पूरा calculation करने के बाद जो आया है हमारा यह final वाला ठीक है तो यह हमारा zone जो send हो हमारा है zone 3 का so okay गाइस यह हमारा अभी आपने देखा हमने पूरा experiment आपको बता अकोर्डिंग टू आईएस कोड 2386 part 1 1963 के अकोर्डिंग सीव अनलेसी सफाइन अग्रिगेट कैसे करते हैं ठीक है तो अगर आप और इस वीडियो देखना चाहते हैं ठीक है जो अकोर्डिंग टू आईएस कोड है जो हम सीखना चाहते हैं ठीक है सो गाइज अगर आप हमारा चेनल पर वीडियो देखते हैं तो आपको आईएस कोड याद करने की जरूती नहीं पड़ेगी ठीक है सबसे इजी वे में हम आपको सिखा रहे हैं सारी चीजे सो गाइज थैंक्यू सो माइज